मैं सिदिक्छा, मैं सरोजनी नाइदू बनी हूँ, सरोजनी नाइदू एक सतंत्रा से नानी और एक कावित्री भी थी बात्र तेरा सार के उम्रमे उन्होंने दे लेजी ओफूड नामक किताब लिखी थी कविता से वो मसूर हुई, उन्हें भारत कोकिला नाम से भी जाना जाता है सरोजनी नाइदू गांधी जी के साथ दक्षिर अत्रिका में काम किया उन्होंने महिलाओं के अधिकान के लिए जोड़दार अवाज उठाई सवीने आयोग अंदोलन में भाग लिया भारत छोड़ो अंदोलन में 21 महीने के लिए वो जेल गई 1925 में भारत रस्ट कॉंग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष बनी 1932 में भारत की प्रथिनीदी बना कर दक्षिन अफ्रिका भेजी गई सतंत्र भारत के बाद पहली महिला राज़पाल बन कर देश की सेवा की धन्यवा जाहन झांड